21 जुन मैला सशक्तिकरण के रिये योग अंतराश्टिय योग दिवस की हार्दिक शुपकाम नाएं समास से वी चंद्रकुमार उफ लप्पी भईया जाजू दिया 21 जुन आंतराश्टिय योग दिवस निमित्य भारत स्वाविमान ट्रस्ट वतीने शुक्रवार सकाडी सहाते आठ वाजे परेंत जिल्ला नेहरू स्टेडियम मैदाना वर भव्य योग दिवस साजरा करने तालाई या वेडी योगा सादरी करना जिल्ला अधिकारी सवरप कटियार याननी सुध्धा सहवाग्यों अनेक प्रकाल से योगा करने ताले पतंजली योगा पेट वती ने आयोजित के लेला भाववे योग कारेक्रमात अनेक अधिकारेण ने आपली प्रतिक्रिया वित्त के लिए संपूर्ण विश्वात 21 जुन हा आंतर राष्टे योग दिवस विविधा योगांचे धडे गिर्वित मुठ्या उत्स साहात साजरा करने ताला अमरावती शहरातिल जिल्ला नहेरू स्टेडिया में थे 21 जुन चा सकाडी साहाते आठ वाजी परेंत भारत स्वामिमान ट्रस्वती ने भव्वे योगा कारेक्रमाचे आयोजिन करने ताले या योगा कारेक्रमाचे उद्गाटन जिल्ला दिकारी सोरप कटियार सह इतर मान्नेवरांचे हस्ते दीप प्रजवलन करून सुरुवात करने ताली मान्नेवरांचे पतंजली योग पीट पधादिकारेंनी पुष्प गुच्छ दिउन सोगत केले या वर्षी महिला सक्षमी करन ही थी मसुन जिल्ला नहरी उस्टेडिया में थिल इन डोवर आउडिटीरियाम एथे शेकडोंनी विविते प्रकार्चे योगा सादर केले या ठीकानी वजरासन, पदमासन, भुजंकासन, सुखासन सह, प्राणायम और योगा करने तालित या च्योगा कारेक्रमा जिल्ला दिकारी सोरप कटियार, जिल्ला परिशद मुख्य कारेकारी अधिकारी संतुज जुशी जिल्ला परिशद महिला बालवी का सधीकारी कैलास घोड के यंचा सह, अने कदीकारी विध्यार्थी सह, रुद्धन आगरीक, महिला पुरुशान ने मुठा संख्यन सहबा गितला योग के जो बैनिफेट्स हैं योग करने के, आप बताने की भी जूरत नहीं है, सभी को इसकी जानकरी है और सभी को आप झागुत्ता भी हो रही है कि योग करने के क्या क्या बैनिफेट्स हैं और अब तो बदेश के बाहर भी लोगों को भी इसकी जागुपता हो रही है कि योग करने के क्या क्या बेनेफिट्स हैं बोडी के लिए और माइंड के लिए इसकी लिए आज की दिन पूरे विश्व में योग दिन मनाया जाया रहा है और हम सभी उसका एक चोटा सा पार्ट है चोटा सा भाग है और आज यहां पर उपस्ते सभी संस्ताओं ने जो यह योग दिन आयुजित किया गया है उन्होंने बहुत अच्छे से आज योगा करव झाल